हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, अगर आपने स्टेनोग्राफर ट्रेड में आईटीआई या डिप्लोमा किया हुआ है या आपकी आईटीआई diploma stenographer ट्रेड में अभी चल रहा है तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है, क्योंकि स्टेनोग्राफर ट्रेड वाले कैंडिडेट्स के लिए एक permanent vacancy Guwahati high court ने निकाली है और आज की इस वीडियो में इसी वैकेंसी के नोटिफिकेशन की सारी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। आज हम बताएंगे कि इसमें आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है। तो ये वैकेंसी जो निकाली गई है दोस्तों, ये Guwahati high court द्वारा निकाली गई है और इसमें आप Online Apply कर सकते हैं। Online Apply करने के लिए लिंक 28 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और इसके लिए जो अंतिम तिथि वो 15 मार्च 2023 रखी गई है। साथ ही इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन फीस का पेमेंट आप 18 मार्च तक कर सकते हैं। इसमें दो पोस्टों पर भर्ती निकाली गई है। पहली है स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की पोस्ट है, जिसमें जो पे स्केल रखा गया है वो बाईस हजार रुपए से लेकर संतानवे हजार रुपए तक रखा गया है। इसके अलावा अदर अलाउंसेस अलग है। इसकी कुल चौंतीस पोस्टें यहाँ पर निकाली गई है। इसी तरीके से स्टेनोग्राफर थर्ड की पोस्ट निकाली गई है। इसमें ग्रेड पे चौदह हजार से लेकर साठ हजार पांच सौ प्लस अलग अदर अलाउंसेस रखे गए हैं और कुल छियानवे पोस्टें इसके लिए निकाली गई है। एज की अगर बात करें तो अनरिजर्व कैंडिडेट मिनिमम अट्ठारह वर्ष तक अप्लाई कर सक अट्ठारह वर्ष की एज से अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी मैक्सिमम एज चालीस वर्ष है। ओबीसी के लिए तियालीस वर्ष है, एससी के लिए पैंतालीस ईयर्स है, एसटी के लिए पैंतालीस ईयर्स है और फिजिकली हैंडीकैप के लिए पचास इयर्स एज लिमिट यहाँ रखी गई है। मिनिमम एज लिमिट सभी के लिए सेम अट्ठारह वर्ष यानी अठारह इयर्स रखी गई है। इसमें एलिजिबिलिटी की अगर बात करें तो स्टेनोग्राफर ग्रेड टू के लिए आप देख सकते हैं, इसमें कैंडिडेट को अप्लाई करने के लिए ग्रेजुएट होना जरूरी रखा गया है, ठीक है। इसके अलावा आपका डिप्लोमा या सर्टिफिकेट स्टेनोग्राफर या शॉर्ट हैंड में होना चाहिए, जो कि आपकी आईटीआई पॉलिटेक्निक हो सकती है। अगर आपने अभी आपकी आईटीआई या पॉलिटेक्निक पूरी नहीं की है, अभी चल रही है, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले आपका ये कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसके अलावा आपको असम लैंग्वेज की नॉलेज होना अनिवार्य रखा गया है। साथ ही असम स्टेट के एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में भी आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर मांगा गया है। इस पोस्ट के लिए सिलेक्शन के प्रोसीजर को भी आप देख सकते हैं। ये तीन स्टेज में आपका रहने वाला है। पहली स्टेज में सबसे पहले आपका वॉइस टेस्ट होगा, उसके बाद स्पीड टेस्ट होगा और आपको कंप्यूटर टेस्टिंग के लिए टाइम दिया जाएगा। इसके बाद आपका ट्रांसक्रिप्शन होगा कंप्यूटर पे, ठीक है। इसके अलावा सेकंड स्टेज में आपका रिटन टेस्ट होगा, जो कि ओएमआर बेस्ड होगा, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। वन आवर थर्टी मिनट्स का ये आपका टेस्ट होने वाला है। इस आपका जो रिटन टेस्ट है, इस ये जो रिटन टेस्ट होगा इसमें इंग्लिश और असमी लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। इसके बाद आगे बात करते हैं, तीसरे स्टेज में आपका वाइवा होने वाला है, ठीक है। आगे सेकंड जो पोस्ट है वो है ग्रेड थर्ड की पोस्ट। इसमें भी आपको अप्लाई करने के लिए हाई सेकेंडरी मांगी गई है, यानी आपको बारहवीं पास होना जरूरी है। इसके बाद आपका आईटीआई पॉलिटेक्निक होना चाहिए स्टेनोग्राफी या शॉर्ट हैंड में। अगर आपकी आईटीआई पॉलिटेक्निक अभी चल रही है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी असम लैंग्वेज की नॉलेज यहाँ पर अनिवार्य रखी गई है और असम स्टेट के एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में भी आपका रजिस्ट्रेशन मांगा गया है। सिलेक्शन के प्रोसीजर में भी वही सेम प्रोसीजर है। तीन स्टेज में आपका सिलेक्शन होने वाला है। पहली स्टेज में आपका वॉइस टेस्ट, स्पीड टेस्ट और टेस्टिंग, इसके बाद आपका ट्रांसक्रिप्शन होगा, ठीक है। इसके बाद स्टेज टू में आपका रिटन टेस्ट होगा, जो कि ओएमआर बेस्ड होगा। इसमें आपका इंग्लिश लैंग्वेज में क्वेश्चन आएंगे और इसके अलावा असम लैंग्वेज के भी इसमें क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट तीसरी स्टेज में जो कैंडिडेट्स हैं उनका वाइवा होगा। जो कैंडिडेट है वो एक बटा तीन में वाइवा के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे, यानी कि जो तीन गुना कैंडिडेट है वो सेलेक्ट किए जाएंगे। ठीक है, आगे बात करते हैं अप्लाई करने के प्रोसेस की। इससे पहले आप देख लें कि इस वैकेंसी में कोई भी कैंडिडेट दोनों ही पोस्टों पर अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसको दोनों के लिए अलग से एप्लीकेशन फीस यहाँ पर पे करनी पड़ेगी और अलग से ही फॉर्म भरना पड़ेगा। ठीक है, तो बात करते हैं अप्लाई करने के प्रोसेस की। तो आपको ऑनलाइन फॉर्म भर के अप्लाई करना पड़ेगा। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने के लिए प्रोसेस आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। आप लोगों की सुविधा के लिए ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, जिससे कि आप सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद आपको आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो फॉर्म है अपडेट डेटा में वो फॉर्म भरना पड़ेगा, आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे। इस तरीके से आप आपका फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। ठीक है, इसकी जो एप्लीकेशन फीस है उसका पेमेंट भी आपको करना पड़ेगा। जो एप्लीकेशन फीस का पेमेंट है वो आपको चालान से करना पड़ेगा और फॉर्म भरने के दो दिन बाद से वो आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगर एप्लीकेशन फीस के पेमेंट की बात करें तो एस सी एस टी वालों के लिए एक सौ पचास रुपए और अदर कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपए इसमें फीस लगने वाली है। फिजिकल हैंडीकैप के लिए किसी प्रकार का कोई शुल्क यहाँ पर नहीं लगने वाला है। तो स्टूडेंट, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई सारी job अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना और आईटीआई की इसी तरह के job अपडेट रेगुलर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही आपको बताना चाहूंगा एनसीएसएम में भी आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए recruitment निकली हुई है। इसके अलावा कई सारी recruitment आप हमारे चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही हमें TELEGRAM पर जरूर ज्वाइन करें और INSTAGRAM पर फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.